NEET 2022 की नोटिफिकेशन आ चुकी है और बेशक हम सभी को पता है कि जो हमारा पेपर है वो 17 जुलाई 2022 को होने वाला है। होप कि आपकी प्रिपरेशन बहुत बेहतरीन तरीके से चल रही होगी और अब हमारे पास 100 दिन से भी कम बचे हुए हैं। ये एक ऐसा समय है, एक ऐसा डायमंड टाइम है जहां पे हमें अपने प्रिपरेशन को बहुत तेजी से बूस्ट करना है, नहीं तो हम पीछे रह जाएंगे, क्योंकि पढ़ने वाले बच्चे बहुत ज्यादा हैं और बहुत ज्यादा तेजी से भाग रहे हैं। अब जो Paper Pattern होने वाला है NEET 2022 का, वो बिल्कुल सिमिलर होगा NEET 2021 के, क्योंकि ये बिल्कुल बताया गया है कि हमें 200 क्वेश्चन दिए जाएंगे और 180 ही क्वेश्चन करना है। जैसे NEET 2021 में सेक्शन ए और सेक्शन बी होता था, बिल्कुल NEET 2022 में वैसा ही होगा। पर एक छोटी सी ट्विस्ट ये रख दी गई कि 20 मिनट आपको Extra दिया जाएगा। अब इस 20 मिनट Extra देने की पॉसिबिलिटी क्या-क्या हो सकती है, पेपर पे क्या इफेक्ट हो सकता है, कट ऑफ पे क्या इफेक्ट हो सकता है, वो मैं आपको बताना चाहता हूं। मेरे प्रोस्पेक्टिव से यहां पे तीन पॉसिबिलिटीज हैं। देखो, सबसे पहले उनके दिमाग में ये चल रहा होगा कि ये जो 20 मिनट है उसको देकर हम लोग पेपर को लेंदी बना दें। देखो यार, पिछले 2 सालों से 3 सालों से NEET का पेपर बहुत ज्यादा इजी आ रहा है, जिसकी वजह से जो मॉडरेट लेवल वाले बच्चे हैं वो भी इस वाले सिनेरियो में घिसक चुके हैं, ऊपर वाले सिनेरियो में, जिसके वजह से कंपटीशन दबा के हो रहा है। AIPMT 2014 का टॉपर तेजस्विन झा 692, 695, 690 ऐसा ही कुछ उसके मार्क्स थे, एग्जैक्ट मुझे याद नहीं। उसको भी अगर 2021-2020 के पेपर में बैठा दोगे ना तो वो 720 नंबर ठोक देगा। कंपटीशन अवेयरनेस की वजह से नहीं बढ़ा है, मेरी बात ध्यान रखना, मैं पहले भी बोलता था और अभी भी बोल रहा हूं, पेपर के इजी होने के वजह से बना है। आप NEET 2014, आप NEET 2014 मतलब AIPMT उस समय होता था, 2014 का पेपर देखो, अरे तुम 2012 का ही पेपर देखो, तुम 2015 का ही पेपर देखो, तुम 2016 का ही पेपर देखो, भाई तुम बायोलॉजी में रो दोगे, मैं सही बता रहा हूं, 90 क्वेश्चन नहीं कर पाओगे आप। बहुत बेहतरीन तरीके से भी बायोलॉजी पढ़ोगे ना तो आपकी पेन कलम सब कुछ 86, 87 पे अटक जाएगी, 90 क्वेश्चन तो अटेम्प्ट ही नहीं मारोगे आप। उस समय बायोलॉजी में फुल मार्क्स लाने में हालत खराब हो जाती थी और आज देखो कितने लोग 360 में ठोक, 360 में 360 ठोक रहे हैं। बायोलॉजी में बहुत कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन आते थे, लेंदी क्वेश्चन आते थे, टफ क्वेश्चन आते थे, पर वो सिनेरियो 20-21 में बदल चुका है, 2020-21 में। केमिस्ट्री देख लेना यार, 2012, 2014, 2015, 2016 या पहले की कैलकुलेटिव होती थी, थोड़ा दिमाग लगाना पड़ता था। अब एक एक लाइन के आते हैं बहुत सारे क्वेश्चंस। फिजिक्स देख लेना, वो भी 2021 से कंपेयर में ज्यादा टफ आते थे। 2021 की फिजिक्स तो कुछ नहीं थी यार, एक्चुअली आदतें हमारी खराब थी कि 20 में आसान आया तो 21 में भी आसान आया।
तो क्या पता वो दोबारा से उसी पैटर्न को रिन्यू करने की कोशिश कर रहे हो। अब 20 मिनट उन्होंने एक्स्ट्रा दिया है तो ये पॉसिबिलिटी बिल्कुल ही है, बिल्कुल ही है कि सारे क्वेश्चन को लेंदी नहीं बनाएंगे, कुछ क्वेश्चन को पकड़ के वो लेंदी बना सकते हैं, ये पॉसिबिलिटी है। दूसरी पॉसिबिलिटी क्या हो सकती है, टफ क्वेश्चंस। एक होता है पेपर टफ बनाना, एक होता है पेपर लेंदी बनाना, दोनों अलग अलग चीजें हैं मेरे दोस्त, मेरे दोस्त ये दोनों अलग अलग चीजें हैं। अब 20 मिनट एक्स्ट्रा दिया गया है तो हो सकता है पूरे पेपर में उनका कुछ ऐसा प्लान चल रहा हो कि हम हम 10 क्वेश्चन को टफ बनाएंगे। सेक्शन ए सेक्शन बी हुआ करता था, सेक्शन बी में ऑलरेडी 15 में से 10 क्वेश्चन आपको करने हैं, राइट? हाँ, तो वहां से तो टफ नहीं बनाएंगे वो, वो क्या करेंगे, सेक्शन ए में भी कुछ क्वेश्चन टफ कर देंगे। अब किसमें करेंगे, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी, वो तो पेपर जब हाथ में आएगा तो ये हो सकता है, पॉसिबिलिटी है। और तीसरी पॉसिबिलिटी जो है वो है अगर पेपर तब भी इजी आ गया 20 मिनट एक्स्ट्रा टाइम देने पर, 20-21 की तरह पेपर आ गया इजी, तो भाई साहब कट ऑफ के लिए तैयार रहना। जब 3 घंटे वक्त दिया जाता है 20-21 में, बच्चे ठोक देते हैं 720 नंबर। AIIMS दिल्ली लेने के लिए 700 से ऊपर मार्क्स चाहिए होते हैं जनरल कैटेगरी में, तो भाई साहब अब 20 मिनट एक्स्ट्रा दे दो और इजी रखो पेपर 20-21 की तरह, तब तो भाई साहब समझ जाना कि इस बार कट ऑफ बहुत ज्यादा जाने वाला है, तो आप तैयार रहना। मैं क्यों बता रहा हूं आपको, प्रिपेयर फॉर द वर्स्ट. ये नहीं कि ये लेके चल रहे हो कि पेपर इजी आएगा। भाई साहब बैठ के पहले सारे डायमेंशंस को सोच लेना चाहिए और हर चीज के लिए तैयार रहना चाहिए कि पेपर लेंदी आए, टफ आए, चाहे इजी आए। हमारी प्रिपरेशन कुछ इस तरीके से होगी कि हम किसी भी चीज को हैंडल कर लेंगे। तो ये पॉसिबिलिटीज हैं, इन तीनों केसेस के लिए अपने आप को तैयार रखें। आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए कि आपकी तैयारी कैसे चल रही है, मैं सबका कमेंट जरूर पढ़ूंगा। और यार बस मेरा स्प्रिंट बैच खत्म होने दो, मैं आपको प्रॉमिस करता हूं जो मेरे पेन पेपर वन शॉट थे, जो जिसपे जिसके प्लेलिस्ट पे 5 से 6 लाख व्यूज आ चुके हैं, बच्चों का वो फेवरेट हुआ करता था और आज भी है। बहुत सारे बच्चे आज उस वन शॉट्स को फॉलो भी करते हैं जो मैंने पेन पेपर में बनाया था। मैं प्रॉमिस करता हूं भाई साहब, इतनी शानदार फिजिक्स पढ़ाऊंगा ना वन शॉट्स में, बेसिक से और समझा समझा के डायरेक्ट क्वेश्चंस आएंगे वहां से, डायरेक्ट क्वेश्चन आएंगे। और वो जो वन शॉट्स थे उससे कम से कम मुझे पूरा विश्वास है यार 50 गुना ज्यादा बेटर होगा कंटेंट, बहुत इजी होगा। मुझे पता है बहुत सारे बच्चे सिर्फ फिजिक्स के वजह से सेलेक्ट नहीं होते हैं दोस्त, लेकिन इस बार वो कमी आपको खलेगी नहीं। बस आप अपना अटेंडेंस जरूर दे दीजिएगा मेरे, मेरे को।
आप खून दोगे तो मैं जान निकाल के दे दूंगा आपको। बस अपना प्रेजेंस बनाए रखना इस चैनल पर मेरे साथ और सबके साथ। ऐसी फिजिक्स का कंटेंट दूंगा आपको, बहुत एकदम लेमन टाइप, एकदम आप किसी भी लेवल के बच्चे हो, जीरो पर भी हो ना भाई साहब, अरे माइनस में भी हो ना, तो बहुत अच्छा स्कोर करोगे अगर पढ़ाई करोगे तो। पढ़ाई तो करना पड़ेगा ना, जीरो पर भी हो तो कोई बात नहीं, बायोलॉजी अच्छी है, केमिस्ट्री अच्छी है, कोई बात नहीं, फिजिक्स खराब है ना, मेरे पे छोड़ दो, बस पढ़ने जरूर आ जाना। उसका वेट करें, सब्र का फल मीठा होगा। मेरी तबीयत कुछ दिनों से खराब चल रही थी बहुत ज्यादा, जिसकी वजह से मुझे गैप लेना पड़ गया था, लेकिन अब मैं ठीक हूँ, रेगुलर आऊंगा। आप कमेंट जरूर कर देना, आपके कमेंट्स जो हैं वही हमें मोटिवेट करते हैं, तो प्लीज एक कमेंट जरूर कर दीजिएगा लव सर के नाम पे। और, और, और हमारा हंड्रेड डेज का क्रैश कोर्स चल रहा है, जिसकी प्राइस बहुत अफोर्डेबल रखी गई है, twenty one hundred only. Complete biology Vipin sir पढ़ा रहे हैं, कंप्लीट केमिस्ट्री नितेश सर, और शानदार फिजिक्स मैं खुद पढ़ा रहा हूं। अगर आप ये ले लेते हो तो नौ सौ निन्यानवे रुपए की टेस्ट सीरीज फ्री मिल जाती है। कमेंट करना ना भूलिएगा, जो मन वो कमेंट कर दो, लेकिन आपके सर को अच्छा लगेगा, कमेंट जरूर कर दीजिएगा। चलिए फिर टट्टा बाय बाय, टेक केयर, तैयारी करते रहिए, हार नहीं मानना है।